स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से ताजा ताजा खबरों से भरी हुई एक और नई वीडियो के अंदर, ताकि आपको कर दिया जाए एकदम अपडेटेड कि क्या चल रहा है आजकल इस पूरी की पूरी पीसी टेक की दुनिया के अंदर। एंड बढ़िया तरीके से आपको खबरें बताएंगे। एंड जो आज की खबरें है ना वो है यार बहुत ही ज्यादा कमाल की, काफी ज्यादा मजा आने वाला है। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहना। मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं modxtech. जल्दी से इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले तो गाइज आपको बताना चाहते हैं कि पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जल्दी जो वीडियोस है वो चैनल के ऊपर उतारी जाए, बट फिर भी दो से लेकर के तीन दिन का गैप आ जाता है वीडियोस के अंदर, तो ये थोड़े से दिन तक जो है चलने वाला है। जब एक बार सारी चीजें जो है वो थोड़ी सी स्मूथ हो जाएगी, स्मूथ से आप सोच रहे हो कि मतलब ऐसा क्या हो रहा है तुम्हारी जिंदगी में कि मतलब तुम कह रहे हो कि चीजें स्मूथ हो जाएगी। एक्चुअली जो हमारी वेबसाइट है उसके ऊपर बहुत ज्यादा ऑर्डर्स आ रहे हैं, हम लोगों को हायर कर रहे हैं ताकि जो मैं अपना स्ट्रेस है, जो मेरे पे काम का लोड है वो मैं औरों के ऊपर डाल सकूं, ठीक है, ताकि मेरे ऊपर से थोड़ा सा जो है बर्डन उतर जाए। जैसे ही थोड़ी सी चीजें जो है वो स्मूथ होती हैं, जिसके अंदर थोड़े से जो है दिन लग सकते हैं, दो तीन हफ्ते लगेंगे, क्योंकि जब कोई नया हमारे यहाँ ज्वाइन करेगा तो ज्वाइन करने के बाद ऐसा तो है नहीं कि पहले दिन से वो बढ़िया काम करेगा, थोड़ा सा उनको समझाना पड़ता है, बताना पड़ता है कि भैया ऐसे काम करते हैं, ऐसे काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है सेटअप होने में, थोड़ा सा स्मूथ होने में थोड़े से कुछ दिन लग सकते हैं। तो ये जो दो से तीन दिन का गैप है ये अभी कुछ दिन तक और बरकरार रहेगा वीडियोस के अंदर। फिर जो वीडियोस हैं वो एक एक दिन के गैप में आ जाया करेंगी ज्यादा से ज्यादा। तो I hope तो आप थोड़ा सा समझ गए होंगे, ठीक है। बाकी आपको भी अगर अपने लिए कोई गेमिंग या फिर एडिटिंग पीसी परचेस करना हो तो आप हमारी वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हो, जो कि है modxcomputers.com। यहां पर आपको बहुत ही अच्छे प्राइसेस के ऊपर प्रीबिल्ड पीसीज देखने को मिल जाते हैं और साथ ही साथ यहां पर आपको ना कस्टम पीसी बनाने का ऑप्शन मिल जाता है। आप एएमडी या फिर इंटेल दोनों का ही अपने हिसाब से कस्टम पीसी यहां पर बना सकते हो, अपने हिसाब से मदरबोर्ड, प्रोसेसर, रैम जो सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करो, कार्ट के अंदर डालो, पेमेंट कर दो एंड then कुछ ही दिनों के अंदर आपके घर पर पहुंच जाएगा आपका चमचमाता हुआ पीसी। बाकी अगर आप कॉल करके अपना ऑर्डर प्लेस करना चाहते हो तो आप कॉल भी कर सकते हो। जो हमारा नंबर है वो है seven three zero three nine eight six double zero seven. इस नंबर के ऊपर आप कॉल करके अपना पीसी जो है ऑर्डर कर सकते हो। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, जो आपको कॉल करना है वो सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक करना है। इस टाइम फ्रेम में जो है हमारे जो है वर्किंग आवर्स हैं, आप इसके बीच में कॉल करके अपना ऑर्डर बुक कर सकते हो। ऐसा नहीं कि रात के 12 बजे फोन कर रहे हो, क्योंकि बहुत लोग हैं वो कहते हैं कि भैया आपका फोन नहीं उठ रहा है, और वो फोन कर रहे होते हैं रात के 11 बजे। अब रात के 11 बजे किसी की दुकान खुली होती है क्या, कोई काम कर रहा होता है रात के 11 बजे? नहीं ना। तो वर्किंग आवर्स के बीच में यार फोन करा करो। और संडे हमारा जो है बंद रहता है, मंडे टू सैटरडे आप कॉल कर सकते हो। हॉर्न मत बजाओ यार, वीडियो तो बना लेने दो। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं एंड बात करते हैं हमारी सबसे पहली खबर के बारे में, जो कि आ रही है एएमडी की तरफ से। एंड ये है उनके नेक्स्ट जनरेशन वाले APUs को लेकर के, जैसे कि अभी राइजन की 5000 सीरीज वाले APUs आए थे ना, 5600G, 5700G, तो जो इससे नेक्स्ट जनरेशन वाले APUs होंगे यानी कि राइजन की 6000 सीरीज के अंदर जो APUs आएंगे, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल 6600G, 6700G, या फिर अगर कोई राइजन 3 में भी आया तो उसका भी कोई APU हो सकता है। तो ये जो अगली जनरेशन वाले जो APUs होंगे उसके अंदर आपको RDNA 2 Graphics देखने को मिलेंगे। जैसे कि अभी वाले जो आपको APUs देखने को मिलते हैं उसके अंदर आपको वेगा ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, तो अगली जनरेशन वाले जो APUs होंगे उसके अंदर बताया जा रहा है कि आपको RDNA 2 Graphics देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ गाइस ये चीज पता है पता कहां से चली है? ये पता चली है जो गीगाबाइट के डॉक्यूमेंट्स लीक हो गए थे ना, जो कि रैंसमवेयर अटैक उनके ऊपर हुआ था एंड then उन डॉक्यूमेंट्स को जो है लीक कर दिया गया था हैकर्स के द्वारा, तो उसी के अंदर जो है ये चीज पता चली। शायद हो सकता है थोड़ा सा जो है गीगाबाइट को तो भारी पड़ा ही होगा वो अटैक, साथ ही साथ AMD को भी जो है ये चीज भारी पड़ गई, तो उन डॉक्यूमेंट्स के अंदर ये चीज जो है वो लीक होकर के हमारे सामने आ गई है। बाकी तो खैर अभी काफी जल्दी है इस चीज के बारे में बात करने के लिए, क्योंकि अभी जो 5600G एंड 5700G यार वो अभी तो आए हैं मार्केट के अंदर, अभी तो बिकना चालू हुए हैं एंड अभी से हम जो है 6000 सीरीज के बारे में बात कर रहे हैं। बट खैर देखते हैं यार जैसे ही आते हैं इनकी क्या परफॉर्मेंस रहती है वो तो हमें जो है देख के ही पता चलेगा कि मतलब इनके जो आई जी पी यू हैं वो कितने स्ट्रांग होते हैं एंड क्या हम लोग जो है वो दिन आ पाएगा जब हम मतलब बिना ग्राफिक्स कार्ड के एक अच्छी 1080p level की गेमिंग एक आई जीपीयू के ऊपर कर पाएंगे। बात करेंगे हमारी अगली खबर के बारे में, तो ये अगेन फिर से यार खबर आ रही है AMD की तरफ से एंड देख के ऐसा लग रहा है कि शायद जो AMD है वो एनवीडिया के ही मार्गदर्शन के ऊपर चल रहा है, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि एनवीडिया के अभी कुछ टाइम पहले जो है कुछ उन्होंने डेडिकेटेड माइनिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड्स बनाए थे जो कि सीएमपी करके कुछ थे, 40HX, 30HX कुछ ऐसे करके उनके नाम थे जो कि माइनिंग के लिए थे वो ग्राफिक्स कार्ड, जिनको कि माइनर्स जो है, वैसे सच बात बताऊं माइनर्स को ग्राफिक्स कार्ड्स पता, पसंद ही नहीं आए थे, क्योंकि देखो इसमें ना एक लॉजिक मैं तुम्हें बताता हूं कि जो माइनिंग वाले जो डेडिकेटेड माइनिंग के लिए जो ग्राफिक्स कार्ड्स बनाए जाते हैं, जैसे कि वो जो थे ना इनके सीएमपी वाले, उसके अंदर क्या होता है कि उन कार्ड से सिर्फ माइनिंग हो सकती है लेकिन गेमिंग नहीं हो सकती। लेकिन जो माइनर्स हैं वो क्या सोच के इन्वेस्ट करते हैं माइनिंग के अंदर, वो, वो ये सोचते हैं कि भाई आज मैं ग्राफिक्स कार्ड ले रहा हूं, इसके ऊपर माइनिंग करूंगा, जब माइनिंग मुझे बंद करनी होगी या फिर प्रॉफिटेबल नहीं रहेगी या फिर मुझे माइनिंग से जो है बाहर आना होगा, ठीक है, तो वो क्या कर सकते हैं कि वो फिर उन ग्राफिक्स कार्ड्स को जो है गेमर्स को बेच के जो है अपना पैसा वापस निकाल सकते हैं। लेकिन जो सीएमपी वाले जो डेडिकेटेड माइनिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड्स होते हैं उसमें कोई भी ना डिस्प्ले के लिए आउटपुट नहीं होता, आप उनको, आप उन ग्राफिक्स कार्ड्स का यूज करके ना गेमिंग नहीं कर सकते, तो ये बड़ी दिक्कत है। तो इस वजह से माइनर्स लोग जो है वो उन ग्राफिक्स कार्ड्स को खरीदना पसंद नहीं करते डेडिकेटेड माइनिंग के लिए। तो यस कुछ ऐसा ही सीन है, तो इस वजह से वो जो है अभी भी जी फोर्स वाले जो ग्राफिक्स कार्ड्स है उसके ऊपर जो है अपना हाथ मारते रहते हैं जो माइनर्स हैं, एंड गेमर्स को जो है वो ग्राफिक्स कार्ड्स मिल नहीं पाते। ऐसे ही अब AMD जो है, जैसे कि उन्होंने अपने सीएमपी वाले ग्राफिक्स कार्ड्स निकाले थे डेडिकेटेड माइनिंग वाले, तो ऐसे ही एक फोटो जो है लीक होकर के आई है जो कि आई है वियतनाम से। तो जी हाँ गाइस, ये वियतनाम की फोटो है जहां से ये लीक होकर के आई है एंड यहां पर आप लोग देख सकते हो बताया जा रहा है कि ये RDNA 2 based graphics card है जिसके अंदर आपको कोई भी ना डिस्प्ले आउटपुट के लिए कोई भी पोर्ट देखने को नहीं मिलेगा एंड इसके अंदर आप एक्टिव कोई भी आपको कूलिंग सोल्यूशन नहीं देखने को मिलेगा, बस खाली एक एल्यूमिनियम की हीट सिंक है जिसके ऊपर प्लास्टिक का एक श्राउड है, तो ऐसा सा कुछ इसका डिजाइन है एंड बताया जा रहा है कि ये डेडिकेटेड जो है माइनिंग के लिए है। तो मुझे भी ऐसा लग रहा है कि शायद जो AMD है वो भी अब डेडिकेटेड Cryptocurrency Mining के लिए ग्राफिक्स कार्ड्स अब यहाँ पर बना रहा है। बाकी तो खैर जब ये आता है तो उसके बारे में तो खैर मैं आपको लोगों को बता ही दूंगा। बाकी आपका क्या सोचना है, क्या विचार है आपके इस बारे में? मतलब जैसे ये एनवीडिया है वो माइनिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड्स बना रहे हैं, ठीक है, डेडिकेटेड माइनिंग के लिए, ताकि वो ये सोचते हैं कि जो माइनर्स है वो फिर इन्हें खरीदे एंड जो बेचारे गेमर्स के लिए जो जी फोर्स वाले कार्ड्स है वो उनको छोड़ दें, एंड जो AMD है वो भी अब ऐसा कर रहा है। तो आपका क्या सोचना और विचार है इसके बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जो है जरूर बताना। और हाँ, एक चीज है जो कि यार मैं तुम लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं और मतलब मैं तुम्हें बताना चाहता था, बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि जो इंडिया है इसके अंदर लोग माइनिंग नहीं करते, ठीक है, मतलब लोग ये कहते हैं कि जो ग्राफिक्स कार्ड्स की प्राइसेस है वो मतलब माइनिंग की वजह से जो है नहीं बढ़ रही है, ठीक है। देखो मैं ये कहना चाहूंगा कि ठीक है वो डिस्ट्रीब्यूटर्स के लेवल पे तो खैर होता ही है कि वो थोड़ा सा जो है वो मुझे भी नहीं पता कि वो कितना सच है कितना झूठ है कि वो उन उनकी साइड से जो प्राइसेस है वो बढ़ी हुई है थोड़ी सी। देखो है वैसे सच बात बताऊं तो उनकी साइड से भी प्राइसेस थोड़ी सी बढ़ी हुई है, किसको पैसा नहीं कमाना है, ठीक है। बाकी जो लोग ये भी कहते हैं ना कि यार नहीं नहीं इंडिया के अंदर तो कोई माइनिंग ही नहीं करता, जबरदस्ती प्राइसेस बढ़ा रखी है, भाई माइनिंग होती है इंडिया के अंदर, ठीक है। मैं जैसे जाता हूँ नेहरू प्लेस, मेरा नेहरू प्लेस जो है वो हर दूसरे दिन जाना होता है, किसी किसी दिन तो मैं हफ्ते पूरे एक एक हफ्ते डेली जाता हूँ नेहरू प्लेस, ठीक है, जाना पड़ता है यार काम के लिए, ठीक है, सामान लेने होते हैं जो कि हमारे पास ऑर्डर्स आते हैं मॉडेक्स कंप्यूटर्स के लिए, तो उन ऑर्डर्स को फुलफिल करने के लिए सामान लेने जाना होता है। एंड मैं वहां पर देख रहा होता हूं गधे की तरह जो माइनर्स हैं वो वहां पर ग्राफिक्स कार्ड्स के लिए भटक रहे होते हैं। अब जैसे कि मैं एक स्टोर के अंदर घुसा था वहां पर, कल परसों की बात है, ठीक है, वहां पे एक बंदा आया मेरे बगल में आके खड़ा हुआ, भैया उनसे कह रहा आपके पास RTX 2060 है? उसने कहा हाँ जी मिल जाएगा। तो उसने कहा कौन कौन से ब्रांड्स है? उसने कहा भैया असूस का है, पता नहीं शायद कलरफुल का भी कह रहा था, दो तीन ब्रांड उसने और बताए, इनो थ्री डी वगैरह के भी बता रहा था वो। तो उसने कहा टोटल अच्छा सारे ब्रांड्स के मिला के कितने होंगे? तो उसने कहा भैया 80 हैं टोटल ग्राफिक्स कार्ड 2060, ठीक है, 2060 मेरे पास 80 पीस पड़े हैं हर एक ब्रांड का मिला के, कलरफुल वगैरह सारे मिला के। उसने कहा सारे दे दो। मन तो पता है क्या कर रहा था उस टाइम। फिर उसने पूछा कि भैया कितने मेगा हैश, तो वो कह रहा भैया 30 के आसपास मेगा हैश मिल जाएगा, ऐसे ऐसे करके कुछ बातें हो रही थी माइनिंग की। मन तो ये कर रहा था कि वो मेरे, और वो बंदा मेरे बगल में आके खड़े होके मांग रहा है, समझ रहे हो, मतलब यहीं खड़ा हुआ है। मन तो कर रहा था उसको ना ऐसे पकड़ूं उसकी गर्दन को, और मतलब ये काउंटर था उसकी दुकान का, ठीक है। बात करेंगे हमारी अगली खबर के बारे में, तो हम लोग बात कर रहे हैं एनवीडिया के बारे में। तो जो एनवीडिया के सीईओ हैं जेनसन जी, उनकी तरफ से जो है कुछ ऑफिशियल स्टेटमेंट्स है जो कि मैं अब आपको बताने वाला हूं, तो भैया इसको ध्यान से सुनना। तो उनका ये कहना है कि जो जीपीयू की सप्लाई के जो ये इश्यूज हैं वो इस साल तो खैर रहने ही वाले हैं, ये साल तो पूरा जाएगा ही जाएगा, बाकी जो अगला साल है 2022 उसका भी लगभग ये लगा लो ऑलमोस्ट पूरा जो तुम्हारा 2022 होगा उसके अंदर भी ये इश्यूज जो है वो देखने को मिलेंगे। विच मीन्स ये मैं अपनी साइड से कह रहा हूं कि आपको MSRP के ऊपर जो ग्राफिक्स कार्ड्स है कि मतलब जो ग्राफिक्स कार्ड जितने का होना चाहिए वो उतने का आपको जो है अगले साल भी देखने को शायद नहीं मिलेगा। एंड मतलब तुम ये चीज समझने की कोशिश करना कि भैया जब एनवीडिया खुद ऐसा कह रहा है, खुद ऐसा जो है प्रिडिक्ट कर रहा है कि जो अगला साल है वो उसके अंदर जाएगा, ये जो इश्यूज है वो रहने वाले अगले साल भी, तो भैया फिर हम क्या ही बोले।
बाकी गाइस अभी तो थोड़े से जो प्राइसेस है, वैसे मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने पिछली न्यूज वाली वीडियो के अंदर शायद आपको बताया था कि जो प्राइसेस है वो नीचे जा रहे हैं, फिर मुझे पता है बहुत सारे लोग अब कह रहे हैं, ठीक है। हुआ ये था कि जिस टाइम मैंने वो वीडियो बनाई थी उस टाइम एक्चुअली में नीचे गए थे प्राइसेस, लेकिन अब दोबारा से बढ़ गए हैं। तो अब क्या है, दोबारा से बढ़ गए हैं ना, उस टाइम बहुत सारे लोग कह भी रहे थे उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, हाँ हाँ भाई थोड़े बहुत तो कम हो गए हैं, वेरी गुड वेरी गुड, हम हाँ सच में नीचे जा रहे हैं। अब जो नए कमेंट आ रहे हैं ना उसके ऊपर तो लोग कह रहे हैं भाई तुम क्या बोल रहे हो, प्राइस तो यार ऊपर जा रहे हैं। तो हुआ था, ठीक है, प्राइस नीचे गए थे लेकिन अब दोबारा से बढ़ने चालू हो गए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं 3060 का जो है तुम्हारे सामने एग्जाम्पल दूं तो RTX 3060 तुमको लगभग जो है एज हाई एज मैंने बिकते हुए देखा है उसको 68, 69, 70,000 रुपीस का RTX 3060 Ti की बात नहीं कर रहा, सिर्फ RTX 3060 की बात कर रहा हूं, 68,000 तक का मैंने बिकते हुए देखा है मार्केट के अंदर, एंड लोगों को अपने पीसी के अंदर लगाते हुए देखा है 68,000 का, ठीक है। एंड एज लो एज पता है वो कितने तक का गया था, मैंने भाई खुद 47,000 रुपीस में उसको सेल करा था अपने कस्टमर को, ठीक है, उसके पीसी में लगा करके मैंने उसको दिया था 47,000 रुपीस का। एंड then फिर प्राइसेस जो है दोबारा से ऊपर चले गए हैं। अब वो जो 3060 आपको अब 60,000 का मिल रहा है। एंड अब ये जो प्राइस है ना लगभग 60,000 रुपए के आसपास की, ये भी अब सुनने में ऐसा आ रहा है कि ये भी जो है धीरे धीरे और ऊपर जाती रहेगी। एंड इस साल जो अभी जो ये वाला मतलब दिसंबर तक तो आपको मतलब प्राइस ऊपर जाती ही रहेगी, ठीक है, धीरे धीरे करके ऊपर जाएगी एंड मतलब थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी प्राइजेस की। और बाकी जो राहत आई भी थी ना प्राइजेस में, वो सिर्फ RTX वाले कार्ड्स के अंदर आई थी, GTX वाले कार्ड्स के अंदर तो कभी आई ही नहीं थी, ठीक है। जो 1650 है, 1650 सुपर तो खैर मिलता ही नहीं अब, ठीक है, 1660 सुपर, 1660 Ti, RTX 2060 भी तुम इसके अंदर जोड़ लो, वो तो यार बहुत ज्यादा महंगे मिल रहे हैं, ठीक है, वो तो पचास पचास हजार रुपए के 1660 सुपर, 1660 Ti, RTX 2060 पचास हजार रुपए के, ठीक है। तो उनके अंदर तो कभी राहत आई नहीं थी। जो राहत आई भी थी थोड़ी बहुत प्राइसेस के अंदर, वो RTX के 30 सीरीज में आई थी, जो उनके LHR वाले थे। एंड एनवीडिया का ऐसा कहना है कि क्वार्टर टू 2021 के अंदर उन्होंने 80% जो कार्ड्स है वो शिप कराए थे, जो मतलब पहुंचाए थे वो गेमर्स तक उन्होंने पहुंचाए थे। अब इसमें कितनी सच्चाई है कितना झूठ है वो तो खैर मुझे नहीं पता। बाकी थोड़े बहुत प्राइसेस एक्चुअली में नीचे आए थे एंड अब जो है दोबारा से बढ़ गए हैं, ठीक है, अब क्या ही कर सकते हैं। बात करेंगे हमारी अगली खबर के बारे में, तो हम लोग बात कर रहे हैं यार एक थोड़ी सी बुरी खबर के बारे में, जो कि थोड़ी सी वैसे पुरानी हो चुकी है। ये खबर जो है ऑलरेडी वैसे सबको मिल गई है, बट फिर भी मैं जो इसको यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ, थोड़ा जल्दी जल्दी जो है इसको मैं खत्म कर दूंगा इस वाली खबर को, जो कि है एनवीडिया के LHR जो है वो हैक हो गए। मतलब हैक से मेरा मतलब है कि जो उसका तोड़ है LHR का वो जो है निकाल लिया गया है। अब जैसे कि क्या है कि एक बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं यार माइनिंग करने के लिए, ऐसी कोई NB माइनर करके सॉफ्टवेयर है, उसका अगर आप यूज करके LHR के ऊपर, LHR graphics card के ऊपर अगर ETH को माइन करते हो, यानी कि इथेरियम की माइनिंग करते हो, तो 70% तक जो है आपकी माइनिंग उसके ऊपर अनलॉक हो गई है। जैसे कि पहले क्या था कि 50% जो आपको उसका पोटेंशियल मिलता था एंड 50% लॉक्ड था। अब जो है यहाँ पर 70% आप जो उसके ऊपर माइनिंग कर सकते हो एंड सिर्फ अब जो है यहाँ पर 30% जो है वो लॉक्ड रह गया है। अब इसका भी जो 30% का भी तोड़ है वो निकाल लेंगे भैया। बहुत बड़े-बड़े मतलब पागल लोग बैठे इस दुनिया के अंदर जिनको कुछ काम नहीं है, कुछ ठीक है, मतलब लगे रहते हैं लोग, ठीक है। हर चीज का जो है तोड़ निकल जाता है, थोड़ा टाइम लगता है बट निकल जाता है। तो ये जो 30% है इसका भी मुझे लग रहा है मोस्ट प्रोबेबली आगे चल करके यार निकल जाएगा। 100% जो इसके ऊपर फिर अच्छी तरीके से लोग माइनिंग कर पाएंगे, हाँ, जो कि एक थोड़ी सी बुरी बात है। एंड वैसे एक चीज तुम्हें बता दूं, जो LHR था वो सिर्फ इथेरियम के ऊपर ही लिमिटेड था। लोग फिर भी जो है जो LHR कार्ड्स थे उसको खरीद के माइनिंग उनके ऊपर कर रहे थे जिन्हें करनी थी, जैसे कि रेवन कॉइन हो गया और भी कुछ कॉइन्स हैं, उसकी जो माइनिंग है वो लोग फिर भी कर रहे थे उसका यूज करके, ठीक है। रेवन कॉइन है, अर्गो कॉइन है, ठीक है, है कुछ कॉइन्स जो कि लगभग जो है ETH के बराबर जो इथेरियम के आसपास ही तुमको जो है प्रॉफिटेबिलिटी दे देते हैं, तो लोग जो है उनका भी माइनिंग कर रहे थे LHR कार्ड्स के ऊपर। बात करेंगे हमारी अगली खबर के बारे में, तो भैया ये जो खबर है ये है इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन को लेकर के, जिसको कि यार लेकर के मैं खुद यार काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं कि जो ट्वेल्थ जनरेशन होने वाली है, मतलब जो लीक्स खबर्स जो अब तक सारी निकल करके आई है ना, उसके हिसाब से यार मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं। एंड जो अगला ही महीना है सितंबर या फिर हाँ सितंबर ही यार, सितंबर के अंदर ही आने वाले जो नए वाले सीपीयूज हैं इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन वाले ऑल्डर लेक जो इनकी आने वाली है, तो इसको लेकर के यार मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। एंड साथ में अभी जो है फिलहाल इनके कुछ जो है बेंचमार्क नंबर जो है वो हमारे सामने निकल करके आए हैं, जिसमें से जो इनका 12900K प्रोसेसर है, जी हाँ गाइस i9 12900K प्रोसेसर, इसके कुछ बेंचमार्क्स जो है नंबर्स वो हमारे सामने निकल करके आए हैं, जिनको कि कंपेयर करा गया है with the Ryzen 9 5950X processor, AMD के साइड से उनका फ्लैगशिप एंड इंटेल का जो नया वाला फ्लैगशिप होगा, ठीक है, i9 के अंदर 12900K। तो इन दोनों के बीच में जो है एक कंपैरिजन यहां पर जो है दिखाया गया है, जो कि आप अपने स्क्रीन के ऊपर यहां पर देख सकते हो। गीक बेंच 5 के ये स्कोर्स हैं एंड यहां पर आप देखोगे अगर ध्यान से तो single core and multi core दोनों ही बेंचमार्क्स के अंदर जो 12900 के है वो आगे निकल जाता है AMD से। 11% जो है ये आगे निकल गया in the single core performance and 4% जो है ये आगे निकल गया in the multi core performance. और वैसे तो खैर यार आपको ऑलरेडी पता होगा, बहुत सारी वीडियोस के अंदर मैंने बता ही दिया था, बट अगर नहीं पता है तो जो अब की बार जो ट्वेल्थ जनरेशन आने वाली है इंटेल की, इसके अंदर आपको एक हाइब्रिड आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा। आपको जो I nine twelve nine hundred की होगा, इसके अंदर आपको 16 कोर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको 5950X के अंदर भी देखने को मिलते हैं, इसके अंदर भी 16 कोर, उसके अंदर भी 16 कोर, लेकिन इसमें इंटेल में जो है आपको एक हाइब्रिड डिजाइन देखने को मिलेगा। उसमें से होंगे आपके 8 प्लस एट कोर्स, यानी कि 8 P cores and 8 E cores. जो आपके पी कोर्स होंगे उसके अंदर आपको जो है हाइपर थ्रेडिंग देखने को मिलेगी, तो इस वजह से 16 कोर और 24 थ्रेड जो है आपको इस प्रोसेसर के अंदर देखने को मिलेंगे। बाकी AMD यार कोई ऐसा तो है नहीं कि शांति से आराम से बैठ जाएगा, वो भी कुछ यार बढ़िया बढ़िया से अपने सीपीयूज निकालेगा, जैसे कि उनकी थ्री डी वी कैश टेक्नोलॉजी जैसे कि उन्होंने दिखाई थी यार, तो उसको लेकर के भी जो है वो अपने प्रोसेसर्स यार जरूर से निकालेंगे मार्केट के अंदर। एंड जो उनके एग्जिस्टिंग प्रोसेसर है उसकी जो प्राइसेस है वो डेफिनेटली यार कम कर सकते हैं कंपीट करने के लिए इंटेल से। तो फिर क्या होगा कि जो AMD है वो वापस से फिर वैल्यू फॉर मनी हो जाएगा अगर उसकी प्राइस कम हो जाएगी तो। तो ऐसा कुछ जो है सीन आपको यहां पर जो है देखने को मिल सकता है।
बाकी गाइस आप कितना एक्साइटेड है यार हमको जरूर बताना कमेंट सेक्शन के अंदर इंटेल की ट्वेल्थ जनरेशन को लेकर के। एंड आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। आपको ये जो खबरें हैं कैसी लगी यार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। कुछ भी बताना चाहते हो, कुछ भी कहना चाहते हो, कमेंट सेक्शन जो है आप ही लोगों का है। साथ ही साथ गाइस अगर आपको भी अपने लिए गेमिंग या फिर एडिटिंग पीसी परचेज करना हो तो आप हमारी वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हो। जोरों शोरों से जो है यहाँ पर काम चल रहा है हमारी वेबसाइट के ऊपर, बढ़िया तरीके से जो ऑर्डर्स है वो आ रहे हैं और पैक शिपिंग जो है मतलब हम बढ़िया तरीके से पैक करके शिप कर देते हैं सब लोगों को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऑल ओवर इंडिया हम जो है डिलीवर करते हैं, बिल्कुल भी सोचने की जरूरत नहीं है कि भाई मैं यहां पर रहता हूं वहां पर रहता हूं, क्या यहां पर डिलीवरी होगी वहां पर होगी ही नहीं। ऑल ओवर इंडिया हम जो है शिप करते हैं, डिलीवर करते हैं, तो सोचने वाली कोई बात नहीं है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। आपके घर पर जो है आपका पीसी पहुंच जाएगा। चेकआउट कर सकते हो जो हमारी वेबसाइट की जो लिंक है, एंड साथ ही साथ जो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएंगे। ठीक है गाइस, Instagram के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो एंड डिस्कॉर्ड सर्वर भी आप हमारा ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।